अस्सलाम वालेकुम जी, welcome to another video. आज की वीडियो में हम family visit visa, family permanent visa और जो कि सऊदी अरब के लिए होते हैं या बिज़नेस वीज़ा, किसी भी वीज़ा के लिए आपको etimad office जो कि पहले etimad office के नाम से जाना जाता था, अब gerrys visa center के नाम से जाना जाता है, तो उसकी अपॉइंटमेंट बुक करनी पड़ती है आपको। तो अपॉइंटमेंट का क्या तरीक़ेकार है, आप उसको सिस्टम के थ्रू कैसे बुक कर सकते हैं, किन किन चीज़ों की डिटेल्स आपने उसमें एंटर करनी होती है, आज की वीडियो में हम यही सब चीज़ों को सिस्टम के थ्रू बाय प्रैक्टिकली इन चीज़ों को करके देखेंगे और आपको मैं अपॉइंटमेंट बुक करना सिखाऊंगा। तो थोड़ा सा आपको ये भी बताता जाऊँ कि etimad office जो कि family permanent visa, family resident, उसके अलावा विज़िट वीज़ा, बिज़नेस वीज़ा जो कि सिंगल एंट्री है या मल्टीपल एंट्रीज़ होती हैं, उन सब को प्रोसेस करने के लिए आपको वहाँ पे अपॉइंटमेंट बुक करना पड़ती है। तो अपॉइंटमेंट होगी तो आपकी वहाँ पे केस अकोमोडेट होता है। पहले वो etimad office के नाम से जाना जाता था, उसके बाद वो gerrys visa center के नाम से अभी करंटली है और इन फ्यूचर में वो tasheer visa center के नाम से जाना जाएगा। वेबसाइट का लिंक मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहाँ पे लिंक को ओपन करके जो मैं आपको तरीक़ेकार अभी बताऊँगा आप उसके थ्रू वहाँ पे अपनी अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। तो चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन के ऊपर और वीडियो स्टार्ट करते हैं। जी तो करना सबसे पहले आपने ये है कि जैसे ही आप वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं उसके बाद आपने यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे सर्च कीजिएगा पाकिस्तान। पाकिस्तान सर्च करेंगे तो ये आपके पास लिंक आ जाएगा, इसको आपने ओपन कर लेना है। अच्छा, जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो आपके पास मल्टीपल ऑप्शंस आ जाती हैं। क्योंकि हमने अपॉइंटमेंट को बुक करना है तो हम शेड्यूल एन अपॉइंटमेंट पे क्लिक कर देंगे, इस पर ओके कर देंगे। सबसे पहले वो आपकी नेशनैलिटी पूछता है, यहाँ पे आपने पाकिस्तान सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद आपसे वीज़े की कैटेगरी पूछ लेंगे। यहाँ पे मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ विज़िट वीज़े को, तो यहाँ पे आ जाएगा फैमिली विज़िट। अगर आपका मल्टीपल ऑप्शन होगी, आपके पास मल्टी मल्टीपल वन ईयर एंट्री का होगा वीज़ा, तो आपने इसको सिलेक्ट कर लेना है। अगर वो थ्री मंथ का वीज़ा होगा तो आपने फैमिली विज़िट को सिलेक्ट कर लेना है। इसी तरह जो भी वीज़े की आपकी टाइप होगी आप उसके वीज़े की टाइप को सिलेक्ट कर सकते हैं। परमानेंट वीज़ा के लिए आपने इस पर रेजिडेंट को सिलेक्ट करना होगा। मैं अभी फ़िलहाल इसी को रेजिडेंट को ही कर देता हूँ। अच्छा, यहाँ पे रेजिडेंट क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है। अच्छा, उसके बाद ये देखें यहाँ पे आपको रफली चार्ट एक नज़र आ जाएगा जिसमें वो आपको बता देंगे कि नेक्स्ट अपॉइंटमेंट किस डेट की मिल रही है। लाहौर की बात करें तो लाहौर में नॉर्मल अपॉइंटमेंट 24 मार्च की आ रही है और उसके बाद लॉन्च भी बात करें तो लॉन्च में 23 मार्च की आ रही है लाहौर में। अगर पेशावर का भी ये आ रहा है, इसमें क्वेटा का भी आ रहा है, कराची का भी आ रहा है और इस्लामाबाद का भी आ रहा है। यहाँ पे इसको अभी ये सिलेक्ट करने की ऑप्शन नहीं आएगी, ये बाद में आएगी। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ से कंटिन्यू कर देंगे। यहाँ पे दोबारा से क्लिक करेंगे और कंटिन्यू कर देंगे।
अच्छा, वहाँ यहाँ पे ये चीज़ का आप ख्याल कीजिएगा। सबसे पहले आपने देखना है कि अगर जो स्पॉन्सर है वो सिर्फ एक बंदे को बुला रहा है या मल्टीपल बंदों को बुला रहा है। अगर सिर्फ एक बंदे को बुला रहा है, जैसे कि मदर है या फादर है या वाइफ है, तो यहाँ पे आपने इंडिविजुअल पे क्लिक कर देना है। अगर वो एक से ज़्यादा लोग हैं तो आपने फिर फैमिली के ऊपर क्लिक करना है। मैं यहाँ इंडिविजुअल पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ से इसको नेक्स्ट कर देता हूँ। अच्छा, इसके बाद वो आपसे मांगता है कि इनविटेशन नंबर एंटर करें या अप्रूवल नंबर एंटर करें। अच्छा, ये जो चीज़ें हैं ये जब वहाँ से वीज़ा इशू होता है ना तो वीज़े के प्रिंट के ऊपर ये चीज़ें ऑलरेडी मेंशन होती हैं। मैं रैंडमली यहाँ पे कोई भी नंबर एंटर कर देता हूँ। उसके बाद sponsor ID number, sponsor ID number होता है कि जिसने आप जो बंदा आपको बुला रहा है उसका जो इकामे का नंबर होता है ना वो होता है। मैं यहाँ पे भी रैंडमली कोई भी नंबर एंटर कर देता हूँ। उसके बाद आपने यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। अच्छा, इस जब ये पोर्शन आपके पास आ जाता है, ये सारा पासपोर्ट से रिलेटेड पोर्शन है। अच्छा, यहाँ पे सबसे पहले, अच्छा ये एक चीज़ का ख्याल कीजिएगा कि जब भी आपने इन्फॉर्मेशन पुट करनी है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स या उसकी फ़ोटोकॉपीज अपने सामने रखिएगा ताकि कोई भी स्पेलिंग की मिस्टेक ना हो। आ, मिसाल के तौर पे मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ, मैं क्यों चूँकि एक जनरल सी बुकिंग कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पे अपना नाम ही एंटर कर लेता हूँ। उसके बाद मैं जो सेकंड नेम में अब सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद फादर नेम में मोहम्मद सलीम कर देता हूँ। जेंडर में यहाँ पे मेल सेलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद नेशनैलिटी पाकिस्तान ऑलरेडी सिलेक्टेड है। मज़हब आपका जाएगा इस्लाम, जो भी आपका होगा वो आ जाएगा। ऑक्यूपेशन कुछ भी हो सकता है, चूँकि मैं एक जनरल प्रोफाइल फिल कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पे इसके ऊपर अगर कोई वाइफ़ अपने लिए बुकिंग कर रही है या आप अपनी वाइफ़ के लिए बुकिंग कर रहे हैं तो आप यहाँ पे उसका कुछ भी प्रोफेशन लिख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है आपके एग्जैक्ट लिखें, आप रैंडमली कुछ भी लिख सकते हैं। मिसाल के तौर पे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ और एम्प्लॉयर लिख देता हूँ। रैंडमली कुछ भी लिखना है कुछ भी लिख सकते हैं। क्वालिफिकेशन में आप कुछ भी लिख दें। सोर्स ऑफ डिग्री और ये इन चीज़ों को सिलेक्ट, जो जिन पे स्टार लगा हुआ है ना उन चीज़ों को आपने फिल लाजमी करना है। जिनके ऊपर स्टार नहीं है वो अगर आप उनको ओपन भी रहने दें तो वो चल सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। जो ये फॉर्मेट ऊपर दिया हुआ है ना आपने इसी फॉर्मेट को फिल आउट करना है। उसके बाद ईमेल एड्रेस आप यहाँ अपना यहाँ पे लिख दें। अच्छा, जो वीज़ा इशू वहाँ से होता है ना उसके ऊपर लिखा होता है कि वो कराची एम्बेसी के लिए आया है या इस्लामाबाद के लिए आया। आपने यहाँ से जो भी वो होगा उसके ऊपर प्रिंट आपने वो सिलेक्ट कर लेना है। मिसाल के तौर पर इस्लामाबाद के लिए आया तो आपने इसको इस्लामाबाद सेलेक्ट कर लेना है। पोर्ट ऑफ एंट्री आप कुछ भी रैंडमली भी यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं, अगर आपको पता है तो आप उसको एग्जैक्ट भी सिलेक्ट कर सकते हैं। ट्रांसपोर्टेशन आपकी बाय एयर आ जाती है जो कि मोस्टली सिलेक्टेड होती है।
नंबर ऑफ़ एंट्रीज़ आपने अपने वीज़े के हिसाब से सिलेक्ट करनी है कि आपके जो वीज़ा इशू हुआ है वो किस तरह किस टाइप का वीज़ा है, वो मल्टीपल एंट्री है या सिंगल एंट्री है। तो रेजिडेंट जो होता है वो अमूमन सिंगल एंट्री होता है। सिंगल एंट्री पे क्लिक कर दूँगा मैं। एड्रेस यहाँ पे आप अपना एड्रेस लिख लीजिएगा। यहाँ पे करेक्ट एड्रेस लिखिएगा ताकि आपको जब उन्होंने कोरियर करना है तो आपके एड्रेस के ऊपर जा सके कोरियर। तो ये मैं यहाँ पे एड्रेस की डिटेल भी सारी इनपुट कर देता हूँ। पासपोर्ट नंबर है उसके पास, पासपोर्ट नंबर लाजमी ख्याल कीजिएगा कि आप एग्जैक्ट ही लिखें। मैं यहाँ पे रैंडमली पासपोर्ट नंबर भी मैंने लिख दिया। पासपोर्ट टाइप जो जिस तरह का भी आपका पासपोर्ट है, नॉर्मल ज़्यादातर लोगों का नॉर्मल पासपोर्ट होता है तो आप यहाँ पे नॉर्मल सेलेक्ट कर देंगे। प्लेस ऑफ इशू पासपोर्ट कहाँ से इशू हुआ था आपका, पाकिस्तान से हुआ है तो पाकिस्तान आप मेंशन कर देंगे। डेट ऑफ इशू पासपोर्ट के ऊपर आपको मिल जाएगी, आप डेट ऑफ इशू सेलेक्ट कर लीजिएगा। पासपोर्ट के ऊपर ही आपको एक्सपायरी भी मिल जाएगी, एक्सपायरी भी आप उस पर सिलेक्ट कर सकते हैं। मैंने रैंडमली कुछ भी सिलेक्ट कर लिया। प्लेस ऑफ बर्थ आपने अपने पासपोर्ट के ऊपर देख सकते हैं, वहाँ पे मेंशन होती है, वहाँ से आप उसको देख के क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आप अपनी यहाँ पे मेंशन कर दीजिएगा, कुछ भी सिलेक्ट कर लें। मैं तो रैंडमली कुछ भी सिलेक्ट कर रहा हूँ, लेकिन आपने अपने पासपोर्ट के मुताबिक ही करना है सिलेक्ट। अच्छा, ये चीज़ें होगी, इसको सारी को एक बार आपने चेक भी कर लेना है ताकि किसी भी किस्म की कोई मिस्टेक ना रहे, और इसको नेक्स्ट कर देना है। अच्छा, ये देखें, अब ये आपके पास ऑप्शन आ गई हैं। अच्छा, अब ये देखें, अगर आप, मैं सिर्फ लाहौर को ही देखता हूँ, लाहौर में देखें नॉर्मल की है चौबीस तारीख की अपॉइंटमेंट आ रही है। ये देखें, ये चौबीस तारीख है तो नॉर्मल की अपॉइंटमेंट यहाँ से ये बुक हो सकती है। अगर ये क्रॉस लगा हुआ आ रहा है तो इसका मतलब है कि यहाँ पे वो नहीं बुक हो सकती। ये चौबीस तारीख आ रही है जुम्मे वाले दिन की, तो जुम्मे वाले दिन को नॉर्मल में सीट अवेलेबल है, नॉर्मल में कोई भी शख्स अभी बुकिंग कर सकता है। उसके बाद लॉन्च में सर्विस में अभी उनके पास नहीं है टाइम, हफ्ता इतवार को वैसे उनका ऑफ होता है। उसके बाद नॉर्मल में टाइम देखें तो सत्ताईस तारीख का आ रहा होता है। तो आपको जो भी कन्वीनियंट आ रहा हो आप उसके मुताबिक सेलेक्ट कर सकते हैं। आपने अगर आपने ये सत्ताईस तारीख के अलावा कोई मज़ीद फ्यूचर की डेट में सिलेक्शन करनी है तो आप यहाँ से इसको क्लिक करके अगली डेटों में भी चेक कर सकते हैं। तो उसके बाद अगर आप देखें कि लॉन्च सर्विस आपको तीस मार्च में जाके मिल रही है, जो कि यहाँ पे भी उन्होंने ऑलरेडी मेंशन किया हुआ है। यहाँ पे आप क्लिक कर दें। अच्छा, ये ऊपर देखें तो आपके सामने ये फीसिस की डिटेल भी आ रही हैं। आप ये देखें कि ये नॉर्मल प्रोसेस की तरफ जाते हैं तो आपका तकरीबन ग्यारह हज़ार पाँच सौ छियानवे रुपये लगेंगे, और अगर आप अर्जेंट सर्विस की तरफ जाते हैं तो तकरीबन आपका चौबीस हज़ार रुपया लगेगा इसके ऊपर। अगर आप इसको लॉन्च सर्विस पे क्लिक कर दिया मैंने, ओके। उसके बाद हम यहाँ से मैं कर देता हूँ नेक्स्ट।
उसके बाद आपके पास आ जाती है टाइम स्लॉट के टाइम आप सेलेक्ट कर लें कि आप किस टाइम के ऊपर रफली आना चाहते हैं। आ, मिसाल के तौर पे मैं सुबह दस बजे का कर देता हूँ और नेक्स्ट कर देता हूँ। अच्छा, वो दोबारा से आपसे पूछते हैं कि भैया आपने ये ये चीज़ें सेलेक्ट की हैं, कंफर्म है, तो मैं यहाँ पे इसको क्लिक कर देता हूँ। ये देखिए, your appointment has been created successfully, तो आपकी अपॉइंटमेंट बुक हो गई। यहाँ पे आप इसको क्लिक कर दीजिए ओके को, यहाँ से आप दोबारा से उसको क्लिक कर दीजिए। अच्छा, ये देखें अब आपके सामने इसका प्रिंट आउट आ गया। आपने इसको प्रिंट आउट कर लेना है। प्रिंट आउट कर लेंगे तो आपके लिए आसानी रहेगी, ताकि आप वहाँ पे जब आप जाएंगे तो आप ये अपॉइंटमेंट का प्रिंट आउट दिखा के उनको यहाँ से आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं और यहाँ से आप डायरेक्टली इसको प्रिंट आउट भी अपने प्रिंटर से इसका प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। कोशिश करें कि इसका एक प्रिंट आउट अपने मोबाइल में रखिएगा और एक एक या दो सेट इसके अपने हार्ड फॉर्म में भी साथ में लेके जाइएगा। अगर आप इसको थोड़ा सा देखें कि इसमें अपॉइंटमेंट का रेफरेंस आ गया है, अपॉइंटमेंट की डेट भी आ गई है, टाइम भी आ गया है और इस पर लिखा हुआ है पंद्रह मिनट पहले जाना है, अलाउ है तो, लेकिन आप आधा घंटा पहले भी जाएँ तो तब भी आपको अलाउ कर देते हैं। ये इनका मुकम्मल एड्रेस आपके सामने आ रहा है, यहाँ पे आपने जाना है और लॉन्च में आपकी सर्विस है इंडिविजुअल पर्सन के लिए, नंबर ऑफ़ पर्सन आप एक हैं और वीज़ा टाइप है आपकी रेजिडेंट। और ये आपके पासपोर्ट के पर्टिकुलर्स आ गए, ये आपकी फ़ीसेस की डिटेल आ गई। अच्छा, ये एक चीज़ की मुझे ख़ुद भी आज तक समझ नहीं है कि ये जो फ़ीसेस लिखी होती है ना, अमूमन इस फ़ीस से ज़्यादा ही कुछ ना कुछ अमाउंट वहाँ पे उनके सामने आ रही होती है, तो इस अमाउंट से एक्स्ट्रा ही पैसे आपने अपने पास रख के लेके जाने हैं। उसके बाद ये भी इन्होंने रफली डिटेल्स एंटर की हुई हैं कि आपने क्या क्या डॉक्यूमेंट्स जमा करवाने हैं। आप इसको पढ़ लीजिएगा ताकि आपको मज़ीद आसानी रहे इसमें।
जी, जैसे कि मैंने आपको तरीक़ेकार बताया कि आपने किस तरीके के साथ अपॉइंटमेंट बुक करनी है, ये एक जस्ट एक एग्जांपल थी मैंने जो आपको दी है। आप अपनी वीज़ा टाइप के साथ, अपनी करेक्ट डिटेल्स के साथ आप उसको बुक कर सकते हैं अपने सिस्टम के थ्रू आसानी से, कोई इसमें मुश्किल चीज़ें नहीं हैं। अगर आपको मज़ीद इसके अलावा भी इनसे कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप gerrys visa center directly call करके उनसे मज़ीद मालूमात भी हासिल कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में हाजिर होते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।